Hey guys, welcome to physics in playground. अब भी आप लोगों को इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का नोट्स मिलेगा और ये सारा कुछ मैंने करवा रखा, सारा बता रखा, एक्सप्लेन अच्छे से कर रखा, तो वो वीडियो भी अपलोड है। तो अब भी आप लोगों को नोट्स मिलेगा, उसका पासवर्ड बताना है। सेकंड रजिस्ट्रेशन फॉर्म कब हो आएगा नीट का और नीट का एग्ज़ाम कब होगा, इसके बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले पासवर्ड है physics in playground two three without any space bar और स्मॉल लेटर में physics in playground two three, ये रहा पासवर्ड। सेकंड रजिस्ट्रेशन फॉर्म कब आएगा, तो रजिस्ट्रेशन फॉर्म जब भी आएगा वो मैं अपलोड करवा दूंगा। जिनका भी ये काम है एडिट करना अपलोड करना है टेलीग्राम पे, वो मैं अपलोड करवा दूंगा। मे बी ट्वेल्व आवर, वो भी मेडिकल स्टूडेंट है तो maybe twelve hour twenty four hour late हो सकता है, बट इतना टाइम पे हो जाएगा कि आप लोग बहुत ही ईजिली रजिस्टर कर लोगे नीट के लिए। सेकंड एग्ज़ाम कब होगा, तो एग्ज़ाम कब होगा ये किसी को नहीं मालूम, क्योंकि कब थर्ड वेव आएगा कब फोर्थ वेव आएगा। आपकी हेल्थ सबसे नंबर वन प्रायोरिटी लिस्ट पे है, आपकी हेल्थ सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है अभी। तो because ये चाइना का नहीं है, ये इंडिया का जो वायरस है ना, ये अभी म्यूटेंट इंडिया का, और ये बहुत ही ज़्यादा डेंजरस है। सो, इसका कोई इलाज नहीं है अभी तक, इसका कोई मेडिसिन नहीं है, कोई कुछ नहीं है, सिर्फ ऑर्गन वाइज मेडिसिन दिया जा रहा है। तो इसलिए आपकी हेल्थ इंपॉर्टेंट है। जो भी होगा सारा कुछ लंबा प्रोसेस है, इतना आसान नहीं है कि कल आ करके बोल दे इस दिन एग्ज़ाम ले लो। सितंबर अक्टूबर बहुत बच्चे ट्विटर पे ये करवा रहे हैं। पहला बाय the way ये बता देता हूँ, मेरे स्टूडेंट जो भी पीआईपी पे हैं, मैं ऐसा मानता हूँ कि ना ही उनका इंस्टा अकाउंट है, ना वो एफबी पे है और ना ही उनका ट्विटर अकाउंट है। मतलब पूरी दुनिया से कटे हुए हैं, ऐसा मुझे लगता और ऐसा होना चाहिए। एक मेरे जैसा क्लासी डॉक्टर बनना, खुद की तारीफ़ नहीं कर रहा हूँ, मतलब एक समझ लो एक लड़का और वो लड़का अगर हार्ट फेलियर का एक पेशेंट आता है इमरजेंसी केस में, तो उस लड़के को डिसाइड करना होता है, एक से दो सेकंड मिलता है कि या तो उसे इंट्रावेनस दे दो या कोई ड्रग्स they दो जिससे उसकी जो मोर्टिलिटी रेट है वो डिक्रीज़ हो जाए। सिर्फ और सिर्फ मैक्सिमम फाइव टू सिक्स सेकेंड में एक इंजेक्शन से उसकी जान जा भी सकती है और उसकी जान बच भी सकती है, और सिक्स टू फाइव सेकेंड में उसे डिसाइड करना होता है, समझे। तो उसे बोलते हैं क्लास। और अगर वो बोल दे कि एसी इनहिबिटर इंट्रावेनस दे दो, एसी इनहिबिटर में बहुत सारे ड्रग्स होते हैं, तो अब भी खैर ड्रग्स पढ़ा दूंगा यहाँ पे, मेडिकल स्टूडेंट आप लोग फ्यूचर में होने वाले हो, अब भी नहीं। कैप्टोप्रिल भी दे सकते हो, लिजनोप्रिल भी दे सकते हो, बीटा ब्लॉकर्स भी दे सकते हो, या स्पायरोनोलैक्टोन भी दे सकते हो। यहाँ से मोर्टिलिटी रेट जो होती है डिक्रीज़ कर जाती है। तो जितने भी ग्रुप में एक डॉक्टर अकेला नहीं देखता, उस लड़के के साथ समझो तीन चार डॉक्टर और भी हैं। अगर उसने बोल दिया कि ये दे दो, स्पायरोनोलैक्टोन दे सकते हो और दे दो तो फिर दोबारा कोई डॉक्टर नहीं बोलेगा कि नहीं ये ना दे करके बीटा ब्लॉकर देते हैं या कुछ डायूरेटिक देते हैं या लूप डायूरेटिक देते हैं, ठीक है, नाइट्रेट या कुछ भी, कोई नहीं बोलने वाला, समझे। तो वो एक क्लास होता है, वो क्लास के लिए आपको पढ़ना पड़ेगा। और जो बच्चे पढ़ते हैं ना उनके पास इतना टाइम नहीं होता कि वो इंस्टा पे जाए और एफबी पे जाए और ट्विटर पे जाए और ट्विटर पे ट्रेंड कराए। आजकल के जनरेशन के स्टूडेंट मैं देखता हूँ कि ट्विटर पे कुछ भी नीट पोस्टपोन करा दो, नीट ये करा दो, आपकी बता दे रहा हूँ, बुरा ना मानना, सॉरी इसके लिए पहले, आपकी जीरो वैल्यू है, जीरो समझते हो, जीरो वैल्यू है। ये एक रियलिटी, ये फैक्ट। आपके बोलने से, ट्विटर पे ट्रेंड करा देने से किसी को कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, ये एक रियलिटी है, मान लो इसे। क्योंकि जो चीज़ें हैं वो आपको नहीं मालूम चल क्या रहा है, कैसे क्या हो रहा है, तो समझना है, बुरा मत मानना, पहले बता दे रहा हूँ, ये एक रियलिटी फैक्ट है। हम लोगों के बोलने से कुछ भी नहीं होता, जिनका जो काम है वो सारा कुछ देख रहे हैं कैसे क्या करना है। किंग वो है तो डिसीजन वही लेंगे, समझे। अब बहुत लोगों को लगे किंग हम बनाते हैं ये वो, आपका सिर्फ और सिर्फ काम है बनाना, डिसीजन लेना, बनाने के बाद उनका काम है, तो सारा कुछ उन पे छोड़ दो। आपको डॉक्टर बनना है, क्लासी डॉक्टर बनना है, एक अच्छा डॉक्टर बनना है। डॉक्टर बहुत है बट एक पॉलिश डॉक्टर, एक क्लास वाले डॉक्टर बहुत कम होते हैं। और इंडिया का मेन प्रॉब्लम यही है, जितने भी वो डॉक्टर हैं सारे more than fifty plus, sixty plus, age बता रहा हूँ, सिक्सटी प्लस किसी का एज है, किसी का सिक्सटी फाइव प्लस है, कोई फिफ्टी प्लस के, फिफ्टी माइनस के नीचे एक भी डॉक्टर मुश्किल है, बहुत मुश्किल है, जिनका फोर्टी फाइव हो रहा है या फोर्टी हो रहा है और वो उस लेवल पे है, बहुत मुश्किल है। और मेन प्रॉब्लम क्या है, जो फ्रेशर्स हैं जैसे मैं हूँ और एक सिक्सटी फाइव प्लस के डॉक्टर हैं, तो कभी मैच नहीं हो पाएगा। उनकी मेंटेलिटी अलग है, वो पुराने थिंकिंग के हैं, मेरी मेंटेलिटी ऑफ कोर्स अलग होगी, अभी की जनरेशन की अब टोटली डिफरेंट है। मैंने पहले भी बताया, काम करने का तरीका अलग है। सर्जरी में भी गाना बजा देते हैं हम लोग सारा, तो ऐसा होता फॉरेन में होता, वो लोग वो लोग समझ जाते हैं, वो लोग वेस्टर्न कल्चर वाले हैं तो वो लोग समझ जाते हैं, बट अब भी समझाना ही इन्हें मुश्किल होता है क्योंकि इनका रूल रेगुलेशन सारा कुछ अलग है। तो आप बिली आइलिश का ना गाना बजा सकते हो ना मोहम्मद रफ़ी का गाना बजा सकते हो, तो वो सारा कुछ मैच करना बहुत प्रॉब्लम होता है। बट वो लोग जो है ना, जो इंडिया के यंग ओल्ड डॉक्टर हैं, जो पुराने डॉक्टर हैं सिक्सटी फाइव प्लस, सिर्फ और सिर्फ वही एक क्लास के डॉक्टर होते हैं, बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस होता है और सिर्फ देख करके वो बता सकते हैं क्या है क्या नहीं, समझे। तो और उनके साथ मैच करना बहुत बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। और यही प्रॉब्लम है कि लोगों को बचा नहीं पा रहे हैं और ऐसे डॉक्टर बहुत कम है। So thanks and best of luck for your exam. बस इतना बता दिया, पढ़ाई पे फोकस करो, दुनिया में क्या चल रहा है उस पर फोकस आपको नहीं करना चाहिए, सिर्फ और सिर्फ अपने पढ़ाई पे फोकस करना चाहिए। Thanks and best of luck for your exam.